आज के इस वीडियो में बात करेंगे BA programme semester 2nd की, बात करेंगे मेडाइवल सोसाइटीज़ की। hindi me कहते हैं इसे मध्ययुगीन समाज। बेसिकली पूरी जो बुक है ये मध्ययुगीन समाज पर आधारित है। मध्ययुगीन युगीन जो समाज था यूरोप का, ठीक है, बेसिकली उस पर आधारित है पूरी किताब। ये डिस्कस करेंगे इसके कुछ most important questions with solution Hindi medium में, जो आपके लिए आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो चलिए, वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए। टेलीग्राम पे जाके आप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, एकलव्य स्नातक वन। यहाँ पर जो भी आप लेक्चर देखते हैं इसकी पीडीएफ आपको मिल जाती है एज ए नोट्स, ठीक है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन करें। इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हो, यूजर नेम आपके सामने है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, सामंतवाद की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करो। तो सबसे पहले आपको समझना होगा सामंतवाद क्या होता है। देखिए, सामंतवाद का अर्थ था राजा द्वारा जो जमीन धनी सरदारों को दी जाती थी उसे फ्यूड अथवा जागीर कहते थे, ठीक है। इसमें क्या था, सामंतवाद जो था वो यूरोप के अंदर प्रचलित था। यूरोप में सामंतवाद एक ऐसी मध्ययुगीन यूरोप की बात हो रही है ये, ठीक है, मध्यकाल की बात हो रही है। मध्यकाल में यूरोप में सामंतवादी व्यवस्था थी। सामंतवादी व्यवस्था के अंदर क्या था, जो राजा हुआ करता था उसका स्थान सर्वोच्च होता था, ठीक है। राजा के नीचे राजा जो अपनी भूमि थी, जमीनें जो थी, वो सरदारों को, जो धनी सरदार हुआ करते थे, ठीक है, ठीक है, धनी वर्ग जो था उसको वो जमीनों को देता था, जमीनों पर कृषि का काम करने के लिए, जिसे कहते थे फ्यूड, ठीक है, फ्यूड या फिर जागीर, उसे कहते थे फ्यूड या फिर जागीर। अब ये धनी सरदार जो ये धनी धनी जो लोग थे वो क्या करते थे, वो कहलाते थे सामंत, ठीक है, सामंत कहलाते थे क्योंकि वो समृद्ध थे, इसलिए वो सामंत कहलाते थे, ठीक है। सामंत या कह सकते हो उनको जागीरदार, जागीरदार के नाम से भी प्रचलित थे उनका नाम उस समय, तो उनको कहते थे सामंत या जागीरदार। तो राजा के नीचे क्या होते थे, सामंत होते थे, ठीक है। वो कौन थे, वो धनी सरदार थे जिनको राजा भूमि दिया करता था। अब ये सामंत क्या करते थे, ये सामंत अपने नीचे, सामंत अपने नीचे जो थे वो छोटे जमींदारों को भूमि दे देते थे, ठीक है। जो छोटे जमींदार थे उनको भूमि देते थे। छोटे जमींदार क्या करते थे, भूमि को किसानों को दे देते थे। किसान और जो उनके अर्धदास होते थे, ठीक है, हेल्पर के रूप में कह सकते हो आप, तो किसान और अर्धदास लास्ट कड़ी थी इसके अंदर जो कि भूमि पर मेहनत करती थी। तो सीधा सीधा फायदा जो किसको, जब जो मेन फायदा था वो मिल रहा था सामंतवादियों को, ठीक है। तो सामंतवाद को मेन फायदा इसका मिलता था।
सामंतवादी व्यवस्था की बात करें तो सबसे पहले देखिए इसकी जो विशेषता थी वो थी राजा इसका सर्वोच्च सत्ताधारी था। यानी जो राजा का मेन रोल था वो मेन रोल राजा का था, क्योंकि राजा के नीचे ही सामंतवादी थे और इसी के नीचे ही सभी जितने भी किसान थे, जितने भी अर्धदास थे, वो सब इनके नीचे थे। सामंतवादी व्यवस्था में राजा समाज में सर्वोपरि स्थान पर था और उसके अधीनस्थ अन्य छोटे सामंत थे जो राजा की सहायता करते थे। सामंतों की अधीनता में कृषक वर्ग जो है वो कार्य करता था। अभी मैंने आपको बताया कि जो मेन टॉप पर था वो राजा था, राजा के नीचे कौन थे? सामंत थे। ठीक है, सामंत क्यों थे वो? क्योंकि वो धनी थे। ठीक है, राजा इनसे कॉन्ट्रैक्ट करता था सामंत से, और सामंत को वो अपनी भूमि दे देता था। राजा का रोल खत्म। सामंत के नीचे कौन थे? छोटे जमींदार थे। ये अपनी भूमि छोटे जमींदारों में बांटते थे, और छोटे जमींदारों के नीचे कौन थे? किसान थे, और किसानों के साथ काम करने वाला जो कृषक वर्ग था वो था। तो इस प्रकार की व्यवस्था थी। दो वर्गीय समाज बटा हुआ था। सामंतवादी व्यवस्था के अंदर द्विवर्गीय समाज जो था वो बटा हुआ था। कैसे बटा हुआ था? सामंतवादी प्रथा ने समाज को दो वर्गों में विभाजित कर दिया था। एक था भूमिपति वर्ग और एक था निर्धन कृषक वर्ग। यानी कि जो मेन काम करते थे भूमि पर, वो जो किसान थे वो, वो तो थे निर्धन लोग, ठीक है, और जो इनसे काम करवाते थे, जो राजा की और इनके बीच की कड़ी थी सामंत, ठीक है, वो कौन थे? वो धनी वर्ग थे। तो कुल मिला के जो समुदाय था वो दो वर्गों के अंदर विभाजित था, एक भूमिपति और दूसरा निर्धन वर्ग। कृषकों को उनकी भूमि की उपज या पर्याप्त अंश सामंत ले लिया करते थे। यानी कि जो कृषक मेन काम मेहनत जो कृषक कृषक करते थे, उनकी जो उपज हुआ करती थी उसमें जो पर्याप्त अंश था, ठीक है, वो कौन ले लिया करते थे? वो सामंत ले लिया करते थे। कृषक या दास वर्ग जो था वो दरिद्र जीवन व्यतीत कर रहा था। यानी कि जो उनका जीवन था सामंतवादी व्यवस्था में कृषक का, और जो जो भूमि पर मेन काम करने वाले लोग थे उनका दरिद्रता से जीवन व्यतीत हो रहा था। दास प्रथा जो है प्रचलित थी। सामंत दासों से बेगार करवाते थे। अब सामंत क्या करते थे, जो दास थे, अर्धदास जो थे, ठीक है, जो मेन नीचे की कड़ी थी जो काम करने वाली थी, ये सामंत लोग उनसे कॉन्ट्रैक्ट कर लेते थे और उनसे ये बेगार करवाते थे। यानी उनसे ये एक तरीके की प्रतिज्ञा दिलवाते थे। वो प्रतिज्ञा क्या होती थी कि जो भूमि उन्हें प्राप्त है, ठीक है, उनकी प्रतिज्ञा होती थी कि प्राप्त भूभाग के लिए मैं आपका सेवक हूं और सदैव मैं आपकी सेवा करता रहूंगा, ठीक है, श्रद्धा भाव से मैं आपकी सेवा करता रहूंगा। ऐसी प्रतिज्ञा ये करवाते थे। किससे करवाते थे? जो दास थे उनसे। कौन करवाते थे? सामंत करवाते थे। तो ये दास प्रथा जो है सामंतवादी व्यवस्था की विशेष-, विशेषता थी एक।
जागीरदारी प्रथा थी इसके अंतर्गत, ये भी इसकी विशेषता थी। राजा अपनी सारी भू भूमि शक्तिशाली सामंतों में वितरित कर देता था और ये सामंत उसे कृषकों को खेती के लिए दे दिया करते थे। समाज में सामंतों की स्थिति बहुत सुदृढ़ थी और कृषकों की जो स्थिति थी वो बिल्कुल दयनीय थी। अब जो राजा था ना, वो सामंतों से एक चीज और लेता था, सामंतों से वो सैनिक लेता था, ठीक है। यानी जब सैनिकों की जरूरत पड़ती थी युद्ध के समय तो सामंत लोग ही थे जो राजा को सैन्य चीजें जो है उपलब्ध कराया करते थे। तो ये सारी विशेषताएं थी किसकी, सामंतवाद की। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। उन कारकों का विश्लेषण कीजिए जिसके कारण प्रारंभिक मध्यकालीन यूरोप में, प्रारंभिक मध्यकालीन यूरोप में ईसाई धर्म का विकास हुआ, ठीक है। तो उन कारकों को आपको बताना है जो प्रारंभिक मध्यकालीन यूरोप में जिससे जो है ईसाई धर्म का विकास हुआ था। तो देखिए, प्रारंभिक मध्यकालीन युग में ईसाई धर्म के विकास के लिए कई कारकों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, जिन्होंने ईसाई धर्म का प्रचार किया, प्रस्तार प्रचार किया, विस्तार किया और उसकी स्थापना की, ठीक है। मध्यकालीन युग की बात करें तो मध्यकालीन युग में यूरोप में खास तौर से जो प्रचलित धर्म था ना, वो ईसाई धर्म ही था, ठीक है। इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी रोमन प्रभाव ने। रोमन साम्राज्य के समय ईसाई धर्म का उदय हुआ, इसका प्रचार प्रसार भी इस समय हुआ। क्यों हुआ? देखिए, सड़कों और व्यापार मार्गों सहित रोमन साम्राज्य की व्यापक बुनियादी ढांचे ने विचारों और लोगों की आवाजाही को सुगम बनाया था। यानी रोमन साम्राज्य के अंदर सड़कों का निर्माण हुआ था, ठीक है, व्यापार मार्गों का निर्माण हुआ था, जिससे क्या हो रहा था कि लोगों का जो आवागमन था, लोगों के जो आवाजाही थी, उससे वो सुगम हो गई, लोग एक दूसरे से मिल पा रहे थे, जिससे क्या हुआ, जिससे ईसाई धर्म विभिन्न क्षेत्रों तक अपनी पहुँच बना सका था, ठीक है। यानी ईसाई धर्म एक स्थान से लेकर दूसरे स्थान तक अपनी पहुँच बना पाया था। किस समय में? रोमन साम्राज्य में, रोमन, रोमन साम्राज्य का प्रभाव आप कह सकते हो इसको। दूसरा था शासकों का धर्मांतरण, ठीक है। उस समय जो शासक थे वो धर्मांतरण कर रहे थे, अपना धर्मांतरण कर रहे थे, किसमें? ईसाई धर्म के अंदर, ठीक है। जिससे क्या हुआ, जो उस समय की जनता थी वो ईसाई धर्म के प्रति उनकी जो जागरूकता थी, उनकी जिज्ञासा जी थी, जो वो बढ़ती जा रही थी। कॉन्स्टेंटाइन और बाद के राजा जो थे, इन सभी ने अपना धर्म धर्मांतरण कर लिया था ईसाई धर्म में, ठीक है। इससे क्या हुआ, जो उस समय की जनता थी वो प्रभावित हुई ईसाई धर्म से और उन्होंने भी अपने धर्म का धर्मांतरण कर लिया ईसाई धर्म में, जिससे ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। मिशनरी कार्य, जो चर्च में लोग काम करते थे ना, वो भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जिन्होंने ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने में। ईसाई चर्च सक्रिय रूप से मिशनरी कार्यों में लगा हुआ था, ठीक है। वो जो भी चर्च के बेनिफिट्स थे वो सभी लोगों को जा जाके बताते थे, ठीक है। मिशनरी यानी कि जो भी चर्च के जो नीति हुआ करती थी, किस प्रकार की चर्च की नीति है, ठीक है, किस प्रकार चर्च के कार्य हैं, किस प्रकार की चीजें चर्च में होती हैं, ये सभी चीजें जो चर्च से जुड़े हुए लोग थे वो मिशनरी कार्यों में लगे हुए थे। ईसाई धर्म के संदेश को फैलाने के लिए मिशनरियों को विभिन्न क्षेत्रों में भेजा जा रहा था। जो भी चर्च में काम करने वाले लोग थे उनको विभिन्न क्षेत्रों में भेजकर चर्च के बारे में बताने के लिए बोला जाता था, जिससे क्या होता था, ईसाई धर्म का प्रसार होता था। प्रमुख मिशनरियों जैसे कि आयरलैंड में सेंट पैट्रिक, ठीक है, और इंग्लैंड में कैट कैटरबरी सेंट ऑगस्टाइन, ठीक है, इन्होंने एक बड़ी आबादी को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। यानी ये कौन थे, ये चर्च में काम करने वाले वो थे, ठीक है। उन्होंने अपने तरीकों को स्थानीय रीति रिवाजों और विश्वासों के अनुकूल बनाया। जो इनके तरीके थे, सबसे पहले इन्होंने इस तरीके को अपनाया जिससे कि जो स्थानीय रीति रिवाज थे उस समय के, उनको अनुकूल बनाया जाए लोगों के। इससे क्या हुआ कि ईसाई धर्म जो था वो अन्य धर्म के लोगों के लिए भी अधिक सुलभ हुआ और आकर्षक बन गया। यानी जो अन्य धर्म के लोग थे वो भी इसकी तरफ आकर्षित होने लगे। इससे क्या हुआ, ईसाई धर्म का प्रसार हुआ। ईसाई धर्म में स्थानीय मूर्ति पूजा परंपराओं के तत्व शामिल थे, ठीक है। इससे क्या होता था, जिससे जो गैर ईसाई समुदाय था वो इसको स्वीकार करने में उसको आसानी हुई। मान लो आपके धर्म से रिलेटेड कोई धर्म है, यदि उसमें भी मूर्ति पूजा हो रही है और आपके धर्म में मूर्ति पूजा हो रही है तो आप उस धर्म को इजीली जो है वो एक्सेप्ट कर लोगे। उस समय की बात मैं कर रहा हूँ। तो ईसाई धर्म में क्या था, मूर्ति पूजा जैसी परंपरा के तत्व जो शामिल थे उस समय। तो जो अलग धर्म के लोग थे वो इसको प्राप्त स्वीकार करने में कहीं ना कहीं झिझक नहीं रहे थे और बल्कि उनको मदद मिल रही थी। तो जैसे जैसे राज्यों और साम्राज्यों का गठन हुआ, शासकों ने अपने क्षेत्रों को एक सामान्य धर्म जैसे ईसाई धर्म के तहत एकजुट करने की मांग की। यानी जैसे जैसे ये साम्राज्य बढ़ता चला गया, जैसे जैसे संगठनों का गठन होता चला गया, वैसे वैसे क्या हुआ कि एक एक धर्म की जो है वो मांग उठने लगी। यानी कि संपूर्ण समाज साम्राज्य जो है वो एक धर्म के अंदर बंध जाए। इसके साथ साथ जो मेन उस समय शासक थे उन्होंने भी यही बात उठाई कि भाई अब जो है समाज जो है वो एक धर्म के अंदर हो जाना चाहिए। इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, ईसाई चर्च की स्थापना एक शक्तिशाली संस्था के रूप में उभर कर आई, जिसका धार्मिक और राजनीतिक दोनों मामलों में महत्वपूर्ण प्रभाव था। तो इस समय क्या हुआ फिर कि जो चर्च था वो ईसाई धर्म के लिए एक शक्तिशाली संस्था के रूप में बना, जिसका धार्मिक के साथ साथ राजनीतिक मामलों में भी जो है प्रभाव महत्वपूर्ण रूप से पड़ा। ईसाई धर्म की शिक्षाएं भी ईसाई धर्म को आगे ले जाने में महत्वपूर्ण योगदान देती थी। जैसे कि देखिए, दान, करुणा, ईश्वर के समक्ष समानता, ये सभी ईसाई धर्म की शिक्षाएं थी। उस समय सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियों के अनुरूप थी। उस समय क्या था, उस समय मध्यकालीन युग में अनेक प्रकार के आक्रमण, सामाजिक असमानता और आर्थिक कठिनाइयां जो है उस समय के समाज को झेलनी पड़ रही थी। और ये सारी चीजें क्या थी, ये सारी चीजें उस समय के लोगों को आकर्षित करती थी।
ईसाई धर्म ने उस समय सांत्वना दी, उस समय के जो लोग थे उन समय के उस, उस, उस समय की जो जनता थी उसको सांत्वना दी, उसको एक आशा दिखाई और उन लोगों से उन्होंने इस प्रकार का व्यवहार दिखाया कि वो उन लोगों से जुड़े हुए लोग हैं, ठीक है, उनसे संबंधित लोग हैं। ऐसी पेशकश इन्होंने की, जिससे क्या हुआ, ईसाई धर्म उस समय के लोगों के बीच समन्वय स्थापित कर पाया। तो उस समय के लोगों ने ईसाई धर्म को अपनाने में, स्वीकार करने में कोई भी कताई नहीं बरती। इससे क्या हुआ, ईसाई धर्म का प्रसार प्रसार हुआ और मोस्टली जनता ने, खासकर यूरोप की, आप कह सकते हो कि एक बड़े बड़े भूभाग की जनता ने जो है ईसाई धर्म को अपना लिया था। तो यहाँ से जो है ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार हो गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अरब समाज में, अरब समाज को एकीकृत करने के लिए मोहम्मद द्वारा उठाए गए कदमों का विश्लेषण कीजिए। मोहम्मद आप सभी जानते ही हो, इस्लाम धर्म के प्रथम इस्लाम धर्म के संस्थापक है मोहम्मद। तो अरब समाज को इन्होंने एक, एकीकृत करने के लिए जो है वो क्या-क्या कदम उठाए थे। तो मोहम्मद इस्लाम के संस्थापक और मुस्लिम धर्म के पैगंबर ने, मुस्लिम धर्म के पैगंबर भी थे ये और संस्थापक भी थे किसके, इस्लाम के। अपने जीवन काल में अरब समाज को एकीकृत करने की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सर्वप्रथम क्या हुआ, जब इन्होंने इसकी स्थापना की थी इस्लाम की, तो इन्होंने अरब कंट्रीज में क्या करा, सर्वे सबसे पहले लोगों के, लोगों को जोड़ने का काम किया कि किस प्रकार से लोगों को जोड़ा जाए, किस प्रकार से लोगों को एकता के सूत्र में बांधा जाए। तो सबसे पहले इन्होंने प्रचार किया एक ईश्वरवाद का, ठीक है। इन्होंने कहा भाई जो ईश्वर है वो एक है, ठीक है, और एक ईश्वरवाद के मिशन को ये आगे लेकर के गए। इन्होंने कहा ईश्वर एक है, अल्लाह, ठीक है, अल्लाह हमारा एक ईश्वर है और हमें इसी की पूजा पाठ पर जोर देना चाहिए और यही जो है हमें जो है भविष्य में राह दिखाएगा। अरब समाज की प्रचलित बहुदैववादी जो मान्यता थी उसको खारिज कर दिया गया था, यानी कि उस समाज में जो दूसरे, जो उस समाज में रहने वाले जो लोग अन्य देवी देवताओं को मानते थे उसकी मान्यता को जो है इन्होंने खारिज कर दिया था और एक ईश्वर की, एक ईश्वरवाद पर जो इन्होंने फोकस किया और लोगों को जो है शिक्षित किया एक ईश्वरवाद के लिए, ठीक है। जगह जगह पर इन्होंने लोगों को समझाया एक ईश्वरवाद के लिए कि एक ईश्वर है अल्लाह और हमें इसी की पूजा पाठ पर ध्यान देना चाहिए। अपनी शिक्षाओं के माध्यम से मोहम्मद ने अरब के लोगों के धार्मिक विश्वास को एकजुट करने में विविध बहुदैववादी, यानी इन्होंने क्या करा, जो इनकी शिक्षाएँ थी, जो इनको, जो इनको ज्ञान प्राप्त था, इन्होंने इससे लोग, जो अरब के लोग थे उनका विश्वास जीता और उन्हें एकजुट करने में सफलता हासिल की। और इन्होंने इसके साथ साथ जो बहुदैववादी परंपराएँ थी उसका जो है इन्होंने खात्मा किया था, यानी कि जो अलग देवी देवताओं की पूजा करने वाले जो लोग थे उनका इन्होंने खंडन किया और बताया कि जो ईश्वर है वो एक है, हमें मिलजुल कर सिर्फ एक ईश्वर एक अल्लाह की पूजा करनी चाहिए, ठीक है। तो ये इनकी जो जो विभाजन करने वाली जो नीति थी, बहुदैव्यवादी परंपराओं का विभाजन जो है इन्होंने किया और खात्मा किया इसका। सामाजिक समानता और भाईचारे की भावना को इन्होंने आगे बढ़ाया। मोहम्मद ने सभी मुसलमानों की समानता पर जोर दिया। इन्होंने कहा देखिए जो भी समाज के अंदर मुसलमान है ना, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, उसकी जाति अलग हो, ठीक है, वो किसी और मतलब रंग रूप में अलग हो, इन्होंने कहा सब समान है, ठीक है, सबको एक समानता की दृष्टि से इन्होंने देखा। तो मोहम्मद ने कहा कि भाई सभी मुसलमानों की समानता पर इन्होंने जोर दिया। उन्होंने कहा चाहे उसकी सामाजिक स्थिति या जनजाति कुछ भी हो, ठीक है, उन्होंने उपदेश दिया कि सभी लोग अल्लाह के सामने समान है। लोगों को इकट्ठा करके उपदेश देते थे कि भाई जो भी लोग हैं, जो भी अरब की जो जनता है वो सभी एक समान है, चाहे वो सामाजिक स्थिति से अलग हो, चाहे वो धनी हो, ठीक है, या वो वंश के आधार पर अलग हो, या फिर वो धन के आधार पर अलग हो, लेकिन या फिर समाज में कोई उनका पद हो अलग से, तो उन सबको छोड़ देना चाहिए, सभी जो है वो अल्लाह के सामने एक है। सामाजिक समानता और भाईचारे के संदेश ने विभिन्न जनजातियों के बीच की खाई को पाटने का काम किया। अभी जो संदेश मोहम्मद ने जनता को दिया, इससे क्या हुआ, जो समाज में जैसे मान लो कोई समृद्ध समाज था और निम्न समाज था, इसके बीच की खाई को पाटने का इन्होंने काम किया। इन्होंने जो समाज था उसमें एकता की भावना को बढ़ा दिया था। मोहम्मद ने सभी समुदायों के अधिकारों और जिम्मेदारियों को मान्यता दी, जैसे मुसलमानों, यहूदियों और मदीना के अन्य जो निवासी थे उनके साथ जो है उचित व्यवहार किया, उनके साथ हमेशा सहयोग की भावना रखी। तो इससे क्या हुआ, इससे सभी जो समाज था इनके बीच शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की भावना की नींव जो है वो मोहम्मद के द्वारा रख दी गई थी, जिससे क्या हुआ, इस्लाम धर्म के अंदर <clears throat> एकता की भावना जो है वो प्रकट हुई। मोहम्मद ने शिक्षा पर जोर दिया। देखिए इन्होंने शिक्षा पर भी जोर दिया। इस्लाम में ज्ञान और शिक्षा के महत्व को बढ़ावा दिया। इन्होंने कहा देखिए इस्लाम जो है उसके साथ साथ हमें शिक्षा पर भी जोर देना चाहिए, क्योंकि शिक्षित व्यक्ति ही ज्ञान का प्रचार कर सकता है, और ज्ञान के प्रचार के साथ जैसे मान लो जो शिक्षित व्यक्ति होता है उससे अन्य लोग जुड़ने की कोशिश करते हैं। तो इन्होंने क्या करा कि शिक्षा पर जोर दिया और इस्लाम में ज्ञान और शिक्षा के महत्व को इन्होंने बढ़ावा दिया। उन्होंने मुसलमानों को ज्ञान प्राप्त करने, साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहित किया। इन्होंने सभी जो भी अरब के मुसलमान थे सबको कहा भाई आप शिक्षित होइए, ज्ञान प्राप्त कीजिए, साक्षर होइए, तभी जो है समाज में आपकी एक अच्छी दृष्टि होगी। समा शिक्षा ने व्यक्तियों और समुदायों को जोड़ने का काम किया। शिक्षा हमेशा क्या करती है, लोगों को जोड़ती है। तो शिक्षा ने वही काम किया, जो अन्य व्यक्ति थे, समुदाय थे, उन सबको आपस में जोड़ा और इनको सशक्त बनाया, उन्हें समाज में अधिक पूर्ण रूप से भाग लेने और इसके विकास में योगदान करने के सक्षम बनाया। किसने? शिक्षा ने। तो जो मोहम्मद है इन्होंने अरब के लोगों को एक तरीके से सुदृढ़ बनाया, ठीक है, सहयोग की भावना इनके अंदर जागरूक की, एकता की भावना इन्होंने जागरूक की, जिससे क्या हुआ, जो इस्लामिक, इस्लाम जो धर्म था ना, वो कहीं ना कहीं अरब देशों में एक तरीके से जुड़ा रहा, एकीकृत रहा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, इस्लामी दुनिया में कला और वास्तुकला पर चर्चा करो, ठीक है, कला और वास्तुकला पर चर्चा करो। तो इस्लामी वास्तुकला जो है इसकी विशेषता विभिन्न प्रकार से देखी जा सकती है इसकी स्थापत्य शैली में, यानी इसके द्वारा जो जो भी निर्माण कराया गया है ना, वो हम जाहिर तौर से आज के समय में देख सकते हैं कि इस्लामिक जो वास्तुकला थी वो कितनी प्रचलित थी और कितनी विशेष थी, जो क्षेत्रीय सांस्कृतिक और ऐतिहासिक काल से प्रभावित होती थी। सबसे उल्लेखनीय बात करें तो जो हमें आज के समय देखने को मिलती हैं वो मस्जिदें हैं, जिसमें हमें जो स्थापत्य कला है इस्लाम की उसके बारे में जानने को मिलता है। जो मुसलमानों के लिए क्या थी, पूजा का स्थल थी, ठीक है। मस्जिदों का निर्माण मुसलमानों के लिए पूजा के स्थल के रूप में कराया गया था, जिसके अंदर जो है इस्लामिक वास्तुकला की जो शैली है वो हमें देखने को मिलती है। मस्जिदों में आमतौर पर जो मस्जिदें हैं उनमें मीनार देखने को मिलती है, गुंबद देखने को मिलती है, ठीक है, और प्रार्थना कक्ष देखने को मिलती है, जो कि इनकी विशिष्ट शैली को बताता है, इस्लामी विशिष्ट शैली को। जो उल्लेखनीय जो फेमस जो मस्जिद फेमस मस्जिदें हैं वो कौन कौन सी है? अबू धाबी में शेख जायद मस्जिद है, ठीक है, शेख जायद ग्रैंड मस्जिद, ये कहाँ पर है? अबू धाबी में है। इस्तांबुल में एक सोफिया मस्जिद है, ये भी काफ़ी फेमस है। स्पेन में कांडोरबा कार्डोबा की महान मस्जिद है, ठीक है, ये भी फेमस है, स्पेन की मस्जिद के नाम से जाना जाता है इसको। तो ये सभी चीजें स्थापत्य कला के अंतर्गत आती है जो इस्लामी कला को बताती है। कैलीग्राफी एक कला है इसके अंतर्गत, ठीक है, इस्लामिक कला में कैलीग्राफी एक कला है जिसको सर्वोच्च कला के रूप में माना जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें अरबी लिपि का एक कुशल लेखन शामिल होता है, जिसमें अक्सर कुरान की आयतें और अन्य धार्मिक ग्रंथ शामिल होते हैं, ठीक है। इनका उपयोग कहाँ करते हैं? इनका उपयोग करते हैं मस्जिदों मस्जिदों, महलों और पांडुलिपियों और अन्य सजावटी वस्तुओं को सजाने के लिए इनका प्रयोग जो है वो किया जाता है। यानी कि जो ये जो सुलेख होती है, ठीक है, ये जो लेखन होता है, इनको सजावटी सजावटी वस्तु के रूप में प्रयोग किया जाता है। कहाँ पर? मस्जिदों पे, महलों में, पांडुलिपियों में, यहाँ पर इनका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद ज्यामितीय पैटर्न, ये भी इस्लामिक कला का एक पार्ट है। ज्यामितीय पैटर्न इस्लामिक कला की एक प्रमुख विशेषता है। इसमें क्या होता है, ये पैटर्न जटिल और दोहराई जाने वाली, जो दोहराई जाने वाली कला है। जैसे ज्यामितीय आकृतियां, जैसे वर्ग हो गई, वृत्त हो गया, सितारे हो गए, ये सभी चीजें क्या है, इस्लामिक इस्लामिक कला की एक विशेषता है। इसमें जो डिजाइन है, जो ज्यामितीय डिजाइन आपको देखने को मिलेंगे वो वस्त्रों पे मिलेंगे, ठीक है, चीनी मिट्टी पर मिलेंगे, लकड़ी पर देखने को मिलेंगे। तो ये सभी डिजाइन जो है वो डिजाइन जो है वो कहाँ से आई हैं? ये इस्लामिक कला से आई हैं, जो आपको वृत्त वृत्त आकार के मिलेंगे, वर्ग आकार के मिलेंगे, सितारों के आकार के मिलेंगे।
इसके बाद अरेबिक इस्लामिक कला है, ठीक है, इसमें डिटेल इंटरलेसिंग वनस्पति और पुष्प डिजाइन शामिल होते हैं, ठीक है। फ्लावर के डिजाइन जो होते हैं ना वो इसके अंदर शामिल होते हैं। वो किस पर देखने को मिलेंगे आपको? चीनी मिट्टी की चीजों पे देखने को मिलेंगे, वस्त्रों पे देखने को मिलेंगे और अन्य धातुओं पर इनका जो है प्रयोग जो है वो किया जाता है। इसके साथ साथ देखिए इस्लाम में आपको इस्लामिक कला में सबसे ज्यादा सुनने को मिलता है कालीन के बारे में, कालीन और इसके वस्त्रों के बारे में। तो इस्लामिक संस्कृति में उत्तम कालीन और वस्तुओं के उत्पादन की एक लंबी परंपरा जो थी वो शामिल थी। फॉर एग्जाम्पल के लिए फारसी कालीन, तुर्की कालीन, मोरक्कन कालीन, ये सभी जो है वो दुनिया भर में फेमस है। अपनी शिल्प कौशल और जटिल डिजाइनों के लिए सारी कालीनें जो है वो प्रसिद्ध है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हो जो इस्लामिक कला है उसकी एक अलग विशेषता जो है वो समाज पर देखने को मिलती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो चीनी समाज में सांस्कृतिक निरंतरता की व्याख्या कीजिए। चीनी समाज में सांस्कृतिक निरंतरता किस प्रकार आगे बढ़ी उसके बारे में आपको बताना है। तो चीनी समाज में सांस्कृतिक निरंतरता पीढ़ियों में सांस्कृतिक मूल्यों, विश्वास और रीति रिवाजों और परंपराओं की दृढ़ता और संचरणा को संदर्भित करता है, ठीक है। यानी जो चीनी लोग हैं, जो चीनी पीढ़ियां हैं, उनके अंदर जो उनके रीति रिवाज हैं, उनकी परंपरा है, उन सभी चीजों में जो चीनी समाज की संस्कृति है वो नजर आती है। <clears throat> चीनी समाज में परिवर्तनों के बावजूद, काफी परिवर्तनों के बावजूद भी चीनी जो समाज की जो संस्कृति है वो स्थायी तत्व है, स्थायी दिखाई देती है। अपेक्षाकृत आज के समय में भी स्थिर बनी हुई है। चीनी लोगों की पहचान और उनका व्यवहार ये बताता है कि चीनी संस्कृति जो है वो किस प्रकार से आज भी निरंतर बनी हुई है। सबसे पहले बात करें तो कन्फ्यूजीवाद, ठीक है, कन्फ्यूशीवाद, कन्फ्यूशीवाद क्या थे? ये एक समाज सुधारक थे, ठीक है। चीनी संस्कृति पर लगभग 2000 वर्षों से गहरा प्रभाव जो है इनका पड़ा था। ये जो थे इन्होंने अधिकारों के प्रति सम्मान, श्रेणीबद्ध संबंधों और नैतिक मूल्यों पर जोर दिया था, जिसको कि आज भी जो चीनी लोग हैं ना वो फॉलो करते हैं। इस कन्फ्यूशीवाद को जो है वो आज भी चीनी लोग जो है वो फॉलो करते हैं। ये इन्होंने जो है चीनी संस्कृति को ये बताया था कि किस प्रकार श्रेणीबद्ध संबंधों को, नैतिक मूल्यों को जो है किस प्रकार से रखना चाहिए, सामाजिक संरचना के बारे में, पारिवारिक शिक्षा और नैतिक सिद्धांतों को इन्होंने अच्छे से जो है चीनी लोगों को बताया था। इसके बाद जो है पारंपरिक मूल्य, देखिए चीनी समाज परंपरा और सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण को बहुत महत्व देती है। इसमें सामूहिक सामंजस्य, पूर्वजों के प्रति सम्मान आदि मूल्य जो है वो सामाजिक अंत्यक्रिया को शामिल, सामाजिक सामूहिक सामंजस्य और पूर्वजों के प्रति सम्मान जो है वो इसके अंतर्गत शामिल होता है। यानी जो इनके पारंपरिक मूल्य है ना, इनको आज भी चीनी लोग जो है वो संस्कृति की दृष्टि से देखते हैं।
समाज के भीतर अपनी भूमिकाओं को देखने के तरीके को प्रभावित करता है। क्या पारंपरिक मूल्य जो चीनी समाज के हैं। भाषा की बात करें तो चीनी समाज ने अपने जटिल चरित्र और समृद्ध साहित्य की परंपरा को बनाए रखा है। सांस्कृतिक निरंतरता में इनकी भाषा ने जो है वो अहम भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका जो निभाई है। चीनी लेखन प्रणाली हजारों वर्षों से काफी हद तक अपरिवर्तनीय रही है, ठीक है, ये अपरिवर्तित है, अपरिवर्तित रही है। यानी चीनी भाषा की बात करें तो लगभग चीनी भाषा काफी वर्षों तक ये एक जैसी ही रही है, जिससे क्या हुआ है, चीनी प्राचीन ग्रंथ और दर्शनों में ऐतिहासिक लेखों को पीढ़ियों तक प्रसारित करने में आसानी मिली और पीढ़ियों तक ये प्रसारित होती गई है। और जो, जो भी जो पीढ़ियां रही हैं वो इन प्राचीन ग्रंथों को आसानी से स्टडी कर पाती है, आसानी से इनको समझ पाती है। तो कहीं ना कहीं जो भाषा है ना, इन्होंने अहम रोल निभाया है चीनी संस्कृति को निरंतर आगे बढ़ाने में। त्योहारों की बात करें तो चीनी त्योहार देखिए, इसमें चीनी नववर्ष है, मध्य शरद उत्सव है और ड्रैगन बोट फेस्टिवल है, जो कि जो चीनी लोग हैं उसे धूमधाम से मनाते हैं। इससे क्या होता है, इससे पता चलता है कि जो चीनी लोग हैं वो मिलजुल कर किस प्रकार से अपनी संस्कृति को आगे बढ़ा रहे हैं। त्योहार और अनुष्ठान, अनुष्ठान चीनी समाज सदियों से मनाए जाने वाले पारंपरिक त्योहार जैसे रीति रिवाज, इन सभी से जो इनका कैलेंडर है वो चिन्हित रहता है, भरा हुआ रहता है। और इन सभी जो त्योहार होते हैं इनको ये धूमधाम से पारिवारिक रूप से मनाते हैं, ठीक है। पारिवारिक समारोह सांस्कृतिक मूल्यों के सुदृढ़ीकरण और सदियों से पुराने रीति रिवाजों के अवसर प्रदान ये करते आए हैं, जो कि सांस्कृतिक प्रथाओं की निरंतरता आगे बढ़ाने में योगदान देती है। इससे क्या होता है कि जो भी इनके प्राचीन, अ, त्योहार रहे हैं, उत्सव रहे हैं, इनको ये मनाते आए हैं और आने वाली पीढ़ियों को भी ये शिक्षित करते आए हैं, बताते आए हैं कि क्या इनका, क्या इनकी संस्कृति है। कला और शिल्प की बात करें तो चीनी कला के रूप में जैसे सुलेख हो गई, ठीक है, सुलेख, पेंटिंग, चीनी मिट्टी की चीजें, मार्शल आर्ट, आर्ट, ये सदियों से चीनी समाज का एक हिस्सा रही है, ठीक है। ये कह सकते हो कि ये चीनी संस्कृति का एक अहम हिस्सा रही है। यह कलात्मक परंपराएं न केवल रचनात्मक अभिव्यक्ति के रूप में काम करती है, बल्कि जो इनकी संस्कृति है उसके संरक्षण के माध्यम के रूप में भी काम करती है। यानी कि ये सभी जो कलाएं हैं ये आज की पीढ़ियां तो सीख ही रही है, इसके साथ साथ आने वाली पीढ़ियां भी इनको सीखती आती है। तो ये कहीं ना कहीं जो, अ, कला, चीनी कला है, जैसे मार्शल आर्ट हो गई, मार्शल आर्ट फेमस है चीन के लिए, ठीक है। तो मार्शल आर्ट किस प्रकार क्या बताती है, ये चीनी संस्कृति को दर्शाती है। तो ये सभी चीज़ें जो है वो चीनी संस्कृति को संरक्षण के माध-, संरक्षण की निरंतरता के माध्यम से आगे बढ़ाती है। तो यहाँ पे हमारी ये वीडियो खत्म हो जाती है। वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, कमेंट करें।